इस शॉर्ट इंस्पिरेशनल स्टोरी से आप जानेंगे कि बड़ा सोचना क्यों जरूरी है और साथ ही इस प्रेरणादायक मोटिवेशन स्टोरी से आप ये भी जानेंगे कि क्यों हम बड्ढा सोच नहीं पाते। ये कहानी एक ऐसे लड़की की है जो बहुत गरीब परिवार से था। पढ़ा लिखा था और बहुत दिनों से नौकरी की तलाश कर रहा था, लेकिन बहुत कोशिशों के बाद भी उसे अपने शहर में नौकरी नहीं मिल पा रही थी। ऐसे में उसने सोचा कि क्यों ना दूसरे शहर जाकर अपनी किस्मत को आजमाया जाए। क्या पता दूसरे शहर में उसे जल्दी नौकरी मिल जाए। अगले ही दिन उसने किसी से थोड़ा पैसे उधार लिए और ट्रेन का टिकट खरीदकर दूसरे शहर जाने की तैयारी करने लगे। अगले दिन वो दूसरे की शहर की तरफ रवाना हो गया। उसकी मां ने उसे सफर में खाने के लिए एक टिफिन में रोटियां रख कर दी। गरीब लोग थे तो उनके घर में सब्जी एक ही टाइम बनती थी। ऐसे में उसकी मां ने टिफिन में सिर्फ रोटियां ही दी थीं। जब उसका आधा सफर तय हो गया तो उसे भूख लगी। उसने टिफिन निकाला और रोटियां खाने लगा। जिस तरह से वो रोटी खा रहा था, उससे उसके आसपास बैठे लोग उसे बड़े ही हैरानी से देख रहे थे। वह पहले रोटी तोड़ता और उस टुकड्ढे को टिफिन में डालकर अपने में मुंह में डाल लेता। उसे देखकर ऐसा लग रहा था मानो वो रोटी के साथ सब्जी खा रहा है। आसपास के लोग उसे हैरान होकर देख रहे थे। वो ऐसा कर क्यों रहा है, ये बात उनके भी समझ में नहीं आ रही थी। फिर उन्हीं में से एक व्यक्ति ने उससे पूछ ही लिया, भाई तुम्हारे पास तो केवल रोटियां ही हैं, तो उसे बार बार टिफिन में डालकर क्यों खा रहे हो? उस व्यक्ति की बात सुनकर उस लद्दाखे ने कहा, मेरे पास केवल रोटियां ही हैं, लेकिन इस खाली टिफिन में रोटी डालकर मैं यह सोच रहा हूं कि मैं रोटी के साथ अचार भी खा रहा हूं। तो उस व्यक्ति ने पूछा कि क्या इससे तुम्हें अचार का स्वाद आ रहा है? वो लड्डाका बोला, मैं रोटी अचार के बारे में सोचकर खा रहा हूं तो मुझे स्वाद भी आ रहा है। जब उसके आसपास बैठे लोगों ने बात सुनी तो उनमें से एक दूसरा व्यक्ति बोला कि दोस्त, अगर तुम्हें सोचना ही था तो कुछ बढ़ा सोचते, फिर अचार ही क्यों सोचा? मटर पनीर या शाही पनीर ही सोच लेते। इस तरह तुम उनका स्वाद भी ले पाते और अपनी रोटियों को और भी मजे से खाते। ये छोटी सी कहानी हमें सिखाती है कि हम अक्सर उतना ही सोच पाते हैं जितनी हमारी हैसियत होती है और बदले में हमें मिलता भी उतना ही है। हम अगर छोटी सोच रखेंगी तो हमारी कामयाबी भी छोटी ही होगी। बड़ा सोचने का मतलब यह भी नहीं है कि वो चीज आपको तुरंत मिल जाएगी, लेकिन हां, ये बात जरूर है कि जब आप बड्डा सोचेंगे तो तभी आप कुछ बड्डा कर पाएंगे। बड्ढी सोच रखने के साथ हमेशा खुद को विश्वास भी दिलाते रहें कि जो आप सोच रहे हैं उसे आप हासिल भी कर सकते हैं। बड्डे सपने सिर्फ मेहनत करने से बड्डे नहीं होते, उसके लिए खुद पर विश्वास होना जरूरी है।